तो आज के लेक्टर में लोग डिस्केशन करने वाले हैं एक इंपॉर्टेंट प्वेशन है एकसर्साइज 9.1 केसी सिना का कॉर्षिन नमबर 23 तो देखना के आए कॉर्षिन नमबर 23 क्या देखा है के हम देखने स्काइज और सल्एग आर सुर्षिन जा 150 अभ़ा अभद।। नमबर 23 का देखने स्यर लेखनां नमबर 23 क्या जा तो एकसर लेखना स्यर लेखने सालम प्यंग यINGING entwic़ेण the values of a and b for which fx is continuous, मतलब दे रखा है आपको कि fx हमारा continuous है, fx हमारा continuous है, तो आप बताएं कि a और b की value क्या होगी, यहाँ पर दो unknown variable दे रखा है a और b, तो then find the value of a and b, तो यहाँ पर देखने वागे हैं कि हमारा हमें निकालना है a और b की value, और definition क्या दे रखा है कि x less than equal to 3 पे 1 है, greater than 3 और less than 5 पे x plus b है और greater than 5 पे क्या हमारा 7 है, तो हम देख पाने हैं कि x is equal to 3 और x is equal to 5, 3 पे हमारा less than equal to or greater than का condition है और 5 पे भी हमारे पास less than, greater than or equal to का भी condition है, तो हम x is equal to 3 पर भी और x is equal to 5 पर भी continuity के बारे में बात करने वाले हैं, तो आईए देखते हैं solution तो चेक करते हैं कि case 1 place 1 जब x is equal to 3, x is equal to 3 ले लेते हैं, तो जिस पॉइंट से continuity चेक करते हैं, उसे क्या भी सुप करते हैं, let x is equal to a is equal to 3 अब हम जानते हैं कि हमारा function जो रहा है, वो क्या दे रखा है, continuous दे रखा है, हमारा function क्या दे रखा है, continuous दे रखा है, तो देखते हैं, जानते हैं, जानते है, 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 जान तो वह x is equal to 3 पर भी continuous होगा तो अगर यह function continuous है तो हमारा left hand limit, right hand limit और क्या video of function एक आपका समें क्या होगे एक बर होगे तो देखते हैं left hand limit का formula क्या होता है तो left hand limit का formula है limit h tends to 0 function of a minus h right hand limit का formula होगे limit h tends to 0 function of a plus h और f a की value apply कतने ही का है a की value 3 तो therefore yyou got up limit h tends to 0 function of 3 minus h यह होगे limit h tends to 0 एक इवर्यू क्या रखने वाले है थ्री तो यह होगा हमारा क्या थ्री प्लस एच और यह क्या होगा हमारा थ्री से छोटा है और थ्री से छोटा के लिए हमारे प्लस एक तो दिन हम यहां पर पूट करने वाले हैं हम यहां पर पूट करने वाले हैं जाए यह होगा हमारे उलिए एक थ्री प्लस एक शी ब्लस इस पिंधुर हम गें होटकर नहीं यहां के मुआ पास थीन एक वर्हें आप अब दो ऐसे को लिए जिन में एक में होना चाहिए वर नहीं होना चाहिए तो हम देख पा रहे हैं या को मैं और सेकंड और थे लों बतुळू एक इक में सेकंड में हमारा एक यह जी यह रहा है और एको ऐसे टाइट में यह भी ना वह है तो पेकिंग सेकंड और फिर्ट तर्स को लिए हम सेकंड तर्स नहीं हो लिमिट एक्सेंस टू जीओ एक 3 plus h plus b is equal to 1 यह हो गया हमारा क्या limit अप्लाई ही लिट करते हैं डार्ट ने लिमित अप्लाई करते हैं एच के लेखा पर 0 तो a into 3 plus 0 plus b is equal to 1 यह हो गया हमारा क्या 3A plus B is equal to 1 इसे हम क्या प्रेखे हैं equation number 1 consider कर लेते हैं इसे equation number 1 consider कर लेते हैं पहरा प्रेखेशन आगे 3A plus B अब हमारे पास एक point आइस विल्बन x is equal to 5 तो x is equal to 5 पर भी इस तरीके से हम करते हैं और equation number 2 लाने की process करते हैं तो यहां के अब देखपा रहें क्या next point पर चेक करते हैं तो माल यह क्या हमारा अग्ला point इते है x is equal to 5 तो left x is equal to a is equal to 5 अब हमारा दिया है कि function जो है हमारा क्या है continuous है तो it is given that fx is continuous function fx is continuous function that means left hand limit right hand limit और function की value आपस में equal होगा left hand limit का formula यही right hand limit का formula ही और function of a का formula यही तो यह हमारा होगया limit h tends to 0 एक ही देखा कि इस बार में क्या replace करने वाले 5 यह case 2 होगा वाला 5 minus h यह होगया limit h tends to 0 function of 5 plus h और f of 5 यहां के देख पार एक ही 5 minus h that means 5 से less 5 से less पर function की definition दे रखा है a x plus b तो हम यहां पे अप्लाई करने वाले x के जगा पे 5 minus h तो यह हो जाएगा हमारा limit h tends to 0 a x के जगा पिट्ट्या रिप्येस होगा 5 minus h plus b limit अब यहां 5 plus h 5 plus h का मतला 5 से गेरटर 5 से गेरटर के जगा पे function की definition 7 है अब लिमत लगाने का कोई मतलब रहेगा नहीं कि 7 एक constant number है h नहीं तो इल्मिट यहां पे आएक नहीं यहां पे एक्जाट 7 लिखना जाएगा 5 पे इक्वल में भी आँपर आँग्शाट 7 तो यहां पर 3 terms हो गाउं 1st 2nd और 3nd कि दो utterMOW को ले ते हैं to take 1st and 2nd term एक में non variable होना चाहिए और एक term में non variable नहीं होना चाहिए so taking taking first and कषिए हैं ते प्रफिर बाश्ट करो सितन्य मिदा घंस पूर गुआ है उंसरे नहीं लो 다яти A, 5-H, plus B, is equal to 7, limit apply करते हैं, तो limit apply करने के यह हो जाएगा हमारा क्या, A, 5-0, plus B, is equal to 7, यह हो क्या हमारा क्या, 5A, plus B, is equal to 7, अब हमारे पास इसे equation number 2 consider कर सकते हैं, तो हमारे पास एक equation आया था, 3A, plus B, और उसे equation क्या है, 5A, plus B, is equal to 7, अब इन दो में कर सॉल्व करने की कोशिस करते हैं, तो सॉल्व करते हैं इन दो में equations को, तो next अब हम क्या करते हैं, इन दो में equations को सॉल्व कर देते हैं, solving equation first and second, वो है क्या 5, second equation है मारे पास 5A, plus B, is equal to क्या 7, subtract के रहे दो में को, तो subtract के रहे चुट क्या देख इता रहे हो, यह plus का minus करेंगे, इस plus का भी minus करेंगे, और इस plus का भी क्या करने वारे, minus, plus B minus B, cancel, 5A, 3A, यह जाएगा मारे क्या, minus 2A, और यह जाएगा minus 6, negative, positive, A is equal to 6 by 2, तो एक इन दो क्या आगे, 3, from equation 1, from equation 1 से, A की value क्या रहते है, 3 into 3 plus B is equal to 1, यह जाएगा 9 plus B is equal to 1, तो B की value क्या आगे, minus 6, तो हैंस, हमें A और B की value क्या गया था, तो A की value आगे, 3, और B की value क्या आगे, minus 6, यह हमारा answer हो, तो यह question no. 25 है, और important question है, यह हमारा क्याद है, question no. 25 में, collect the I definition, fx is equal to x square minus B, when x greater than equal to 0 or less than 1, 2, x equal to 1 or x plus 1, if x greater than 1 or less than equal to 2, यह दे रखना है, कि यह continuous function है, at x is equal to 1k, x is equal to 1k हमारा दिया गया function क्या है, ध्यान से देखे, तो at x is equal to 1k, दिया गया function continuous है, तो आपको relation निकालना है, A और D के बीच में क्या relation है, वो find out करना है, तो function दिया है, continuous, function हमारा क्या है, it is given that, fx is continuous at x is equal to 1k, fx do at, वो continuous at x is equal to 1k, तो अगर x is equal to 1k continuous है, तो इसे लेट कर लेते, x is equal to a is equal to 1, और अगर continuous है, तो left hand limit, right hand limit और below function आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे, तो left hand unit का definition था हमारा, limit h tends to 0, function of a minus h, right hand limit का limit h tends to 0, function of a plus h, one plus h, तो यह replace कर दिया गया, limit h tends to 0, function of 1 minus h, limit h tends to 0, function of 1 plus h, क्योंकि a के वेलीवभ़ रहन हें, तो एक रहते हैं, पहलना है, तो function of 1, अब अब देख पाले हैं कि a minus h, that means 1 minus h, 1 minus h का मत्तब 1 से खोटा, अब 1 हमारे पास यहां भी है यहां भी है और यहां देख पारें कि X जो है वो 1 से लेस है X is less than 1 और इसके सामें जो डिफिनेशन है वो क्या है A X स्क्वेर प्लस A X स्क्वेर माइनस B तो X के जगाप एक क्या रिफ्लेस करना होगा 1 माइनस H X के जगाप एक क्या होगा लिमित H तो 0 A X के जगाप एक क्या रिफ्लेस करना होगा 1 माइनस H और X को स्क्वेर है तो यहां दे हमारे इसक्वेर लगे है माइनस B फिन हमारा क्या 1 प्लस X मतलब 1 से ग्रेटर समने एक्स प्लस तो सब्सक्राइब और कलिए Core तो इंट तो आप्या यह कर श्रक्त सब्सक्राइब को आप यह की दो यह जो आप से कंट या फस फर्स थर्ट को कि आ तो टेकिंग फर्स्ट एंड थर्ड टर्म तो यह क्या माना लिमिट h tends to 0 a 1-6 का बोल स्कार माइनस b और यह पूल कोई इन डिटर्मिनेट पार नहीं है यह लिमिट अप्लाई करते है अप्लाई हूँ लिमिट तो यह जाएगा a 1-0 का बोल स्कार माइनस b प्रादब 2 यह हूँ क्या मारा था है a into 1-b is equal to 2 तो जो रिलेशन क्या है हमाने पास देखा जाए तो यह पूर ए और b के बीच में रिलेशन क्या है a-b is equal to मतब a और b को सब्ट्राइक क्या जाए तो माने रिलेशन क्या आने मादा है दो तो इस इस रिक्वाइड रिलेशन बेट्विन यह एंड यह माना एंसरोगा तो के थाए थाए